गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो यहाँ मॉर्निंग हो चुकी है मेरी और मैं चाय पी रही हूँ, आप देख सकते हो। तो जिसको जिसको चाय पीना है वो आ सकता है। और ठंडियों में तो सर्दियों में ऐसा होता है कि चाय पसंद आती है सबको, जितना मिल जाए उतना पीते हैं। बहुत लोग शौकीन होते हैं, गर्मियों में भी पीते हैं भाई, लेकिन मैं ना ठंडी में ज़्यादा पीती हूँ, गर्मी में बहुत कम पीती हूँ। आवाज़ आपको आ रही तो होगी तो मेरे पड़ोसी हैं, थोड़ा आवाज़ उनकी ऊँची है, तो ट्वेंटी फोर आवर्स इंटरटेनमेंट होता रहता है। आप कभी बोर नहीं हो सकते हमारे घर में, बगल में रेडियो चलता रहता है। तो हर कि, हर किसी के पड़ोस में ऐसी आंटी और या फिर कोई ऐसा पर्सन मिल जाता है, तो हमारे यहाँ पे भी हैं और है उनका अपना मामला है, तो बोलते रहते हैं, रहती हैं। चलो आपको मिलती हूँ कुछ देर बाद चाय पीने के बाद। Bye bye, take care.
यहाँ पे मैं रूम में आ गई थी और ना बहुत दिन से आ, मेरे कपड़े मतलब मैं निकाल के पहनती जा रही थी, पहनती जा रही थी, वैसे ही कपड़े मतलब अच्छे से नहीं चपत के नहीं धुल के और रखे जा रही थी, रखे जा रही थी, प्रेस नहीं था कपड़ा। तो मैंने कुछ कपड़े कल प्रेस किए चार पांच और मैंने कहा ऐसे ही पड़ते रहेंगे अलमारियों पे, तब तो भाई <laughs> क्या होता है ना कि गोदरेज के सारे कपड़े निकल के अलमारियों पे सेट हो जाएंगे, बाहर वाली अलमारी। तो मैंने कपड़े प्रेस करके रखना शुरू कर दिया और वही मैं देख रही थी। ये आप जो सूट देख रहे हो ना, तो ये वहाँ का सूट है दिल्ली में। जब मेरी पहली विदाई होके आई थी तो मैंने अपनी तरफ से सिलवाया था। और ये रेड कलर का है जो मम्मी ने बहुत शौक़ से, और ये ब्लू कलर का मम्मी ने बहुत शौक़ से सूट लिया था सारा, और अच्छे अच्छे जगह उसे सिलवाया ही गया था। कुछ महीने तो पहले सूट और ब्लाउज़ सिलवाने में ही लग गए थे हम मुझे, और काफ़ी रुपए भी लगे थे, काफ़ी मतलब इकट्ठा ही मम्मी पैसा देती थी, दस हज़ार बारह हज़ार ऐसे सिलाई के लग गए थे सारे। और ये भी सूट आप देख रहे हो, ये सूट मैं ले गई थी पहनने के लिए, तो एक इस कलर में मम्मी को येलो कलर का दी थी, येलो रेड में, और ये पिंक और ब्लू मैंने ले लिया था। मैंने कहा मम्मी आपको जो पसंद आए आप ले लो, तो मम्मी ने येलो वाला पसंद किया था और ये मैं पसंद की थी। जब मैं इन सूटों को देख रही थी ना, जैसे सारे दिन याद आ रहे थे, जैसे लग रहा था कि भारी हो गया था मन। आप देख रहे हो यहाँ पे बहुत अजीब लग रहा था। और ये जीन्स पापा मम्मी हनीमून पे जब मैं जाने वाले थे सारे के लिए थे। और ये जो सूट आप देख रहे हो ना, कुर्ती है, आ, मैंने अभी जो रखी है, मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ, मेरे से रोना आ गया थोड़ा सा।
ये सब सूट देख के एकदम यादें ताज़ा हो गई, इसलिए मैं कभी छूती नहीं इन सबको। और यहाँ पे ये जो कुर्ती थी ना, ये गृह प्रवेश मेरे यहाँ मायके में होने वाला था, नवंबर इसी का टाइम था, नवंबर में ही, दो साल पहले। तो मैंने लवली से बोला कि एक रात पहले ही, जैसे कल मेरी ट्रेन है तो मैंने बोला मुझे शॉपिंग करा दो। तो बोले कि इतना कपड़े तो है, मैंने बोला नहीं मुझे शॉपिंग करा, करनी है। तो मम्मी बोली जाओ ले जाओ, देखो क्या लेना है, ले दिलवा दो। तो मैंने दो कुर्तियाँ ली थी, एक एक ये दो हज़ार की थी और एक पंद्रह सौ की ली थी। तो ब्लैक कलर की है वो, गाउन टाइप में है, मैंने वो पहना था और अच्छा था। और ये वाला ना मैंने अभी एक बार भी नहीं डाला है। और यही होता है ना, इंसान सोच के रखता है कि मैं इस टाइम पहनूँगी, इस टाइम पहनूँगी। मैंने जिसके साथ लिया वो ये कुर्ती, लेकिन देखने वाला वो था ही नहीं, तो मैंने ये कुर्ती ही नहीं डाली अभी तक, एक बार भी नहीं डाली है मैंने ये कुर्ती। और यही सब चीज़ें याद आ रही थी कि देखो आ, मैंने कितने अरमानों से ये सब चीज़ें ली थी और ऐसे ही पड़ी हुई हैं। तो ये कुर्ती ऐसे ही पड़ी है, लेकिन मैं ट्राई करूँगी एक दिन, देखती हूँ। मैंने अभी ट्राई नहीं किया है इसको। और ये सारे मेरे सारे कपड़े ऐसे ही पड़े हुए थे, मैंने कहा अच्छे से रख दूँ एक तरफ। जैसे मेरे कुछ कुर्ती और दुपट्टा प्लाजो सेट हैं जो ख़रीदे हुए हैं, तो वो एक तरफ कर रही थी। और मम्मी का जो ससुराल से सिला हुआ कुछ तीन ज़्यादा नहीं, दो सूट वहाँ के, दो मैंने सिलवाए थे, तो चार सूट उधर के जहाँ मैं ससुराल में पहनती थी कभी जाने आने पे कहीं पे, तो वो सूट मैं अलग रख रही थी। और ये सब सूट आप देख रहे हो अमेज़ोन से मैंने लिया है, तो ये ना ये मैं अलग कर रही थी कि कभी भी पहन के जाना हो तो तुरंत निकाल लूँ मैं। और हल्के जो कुर्ती थे मैं एक तरफ कर रही थी, तो आप देख सकते हो। और यार मेरे अलमारी में ना जगह नहीं रह गई है, एकदम जगह नहीं रह गई। मैंने सोच रही थी कहाँ मैनेज करके रखूँ, कुछ डिब्बे भी थे। ये मैंने रिलायंस से कपड़े लाए थे, मैंने सोचा बाहर निकाल के इसको रख दूँ, फिर मैंने कहा नहीं पैकेट में ही रहने दो इसको। तो कपड़े मैं स्टार्टिंग से ना कपड़े की शौकीन हूँ। और यहाँ पे मैं पॉलीथीन में डॉक्टर के देख रही थी, ये मेरी फ़ाइल है डॉक्टर की, आई बी एल एस की, जो लीवर इंस्टीट्यूट है और हॉस्पिटल भी है, तो मैं वही देख रही थी क्योंकि मुझे ना हाँ बुक कर वो अपॉइंटमेंट लेना है, देखती हूँ कब का मिलता है। और यहाँ पे हेयर स्ट्रेटनर है ये, मैंने पहले से हेयर स्ट्रेटनर एक ख़रीद रखा था, लेकिन फिर भी मैंने मांगा था तो मेरे मुँह दिखाई में जैसे मेरी ननद और सा, सासू माँ ने से पैसे दिए थे, ननद का बस नाम था। तो इस तरीके से उन्होंने ना बाल कर्ली करने वाला, स्ट्रेट करने वाला, हेयर ड्रायर, सब कुछ मतलब तीनों चीज़ मुझे दिया था। तो मेरे पास दो हेयर स्ट्रेट हैं अभी करने के लिए, स्ट्रेटनर है मेरे पास दो। तो पता नहीं क्या, सॉरी यार मिस्टेक से बोल रही। तो स्ट्रेटनर दो हैं तो एक मम्मी रखती थी उस टाइम, मम्मी अपने लिए बाल स्ट्रेट करती थी, एक मैं करती थी। तो आ, लेकिन मम्मी ने ना सब जब देने लगी तो ये भी पूरा दे दी। मैंने बोला आप रखो, बोली भी अब मैं कहाँ करूँगी, मैं नहीं करूँगी, तुम ले जाओ। तो उन्होंने ज़बरदस्ती मेरे में डाल दिया, तो वैसे ही पड़ा रहता है। बाकी मैं तो जो अपने से ख़रीदी हूँ ना, अट्ठारह सौ का फ़िलिप्स का ख़रीदी थी, ये सब भी फ़िलिप्स के ही हैं, अच्छे कंपनी के हैं। लेकिन इसके जो स्ट्रेटनर है ना आ, मतलब जल्दी नहीं स्ट्रेट स्ट्रेट करता है, लेकिन थोड़ा टाइम लेता है। लेकिन मेरा जो मैंने ख़रीदा था अट्ठारह सौ का उस टाइम में, वो काफ़ी अच्छा है, तो वो तुरंत ही स्ट्रेट कर देता है। तो इस वजह से मैं अपने लिए वही रखी थी और मम्मी का हल्का बाल था तो उनके लिए मैं वैसे रखी थी। तो मम्मी ने दे दिया और ऐसे ही पड़ा है। मैंने कहा नहीं आप रखो, नहीं रखी वो। और यहाँ पे मैं कुर्ती उर्तियाँ सब एक तरफ कर रही थी। मैंने कुछ कुर्तियाँ तो अभी डाली ही नहीं है। कपड़े की मैं हमेशा से स्टार्टिंग से बहुत ज़्यादा शौकीन थी, बहुत ज़्यादा। मुझे मेरा लुक बहुत ज़्यादा मायने रखता है। मैं सोचती हूँ कि मैं अपने लुक को लेके ना बहुत वो रहती हूँ कि मेरा लुक अच्छा दिखे, मैं अच्छी दिखूँ। मतलब स्टार्टिंग से ऐसा था, लेकिन अब चीज़ें बहुत चेंज हो गई हैं। फिर भी अपने आप को थोड़ा सा वो रखती हूँ मैं। और यही सब चीज़ें थी। अब जब सब बिगड़ जाता है ना तो अच्छा भी नहीं लगता कुछ। और पहले तो शौक़ थे सारे, और सारे भगवान की दुआ से सारे शौक़ मेरे पूरे हुए। लेकिन आज सब कुछ है मेरे पास, लेकिन बस कमी है जो तो वो लवली की है, और वो सबसे बड़ी कमी है जो कभी पूरी नहीं हो सकती। और उस कमी के आगे ये सब रहना कोई मायने ही नहीं रखता। आज लवली होते तो शायद अगर मैं दो कपड़े में भी रहती तो मैं ठीक रहती, खुश रहती, क्योंकि लवली का साथ था। और यही सब सब चीज़ें थी। और मैं ना, मेरी बुआ आई थी तो मैं मोबाइल में फ़ोटो देख रही थी, तो मैं बहुत पतली, बहुत ज़्यादा, जब मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी उस टाइम लवली थे, तो मैंने दिखाया उनको तो फ़ोटो, तो कह रही थी कि उस टाइम तो तुम बहुत पतली थी, बहुत ज़्यादा, तुम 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 फिर भी ठीक लग रही हो, खुश लग रही हो। तो मैंने बोला कि हाँ बुआ, क्या कहते हैं ना कि उस टाइम लवली मेरे साथ थे, इसलिए मैं कोई भी दुख था तो मैं झेल ले रही थी, मुझे इतना भारी नहीं लग रहा था। लेकिन आज मैं ठीक होके भी मैं दुखी हूँ क्योंकि लवली का साथ नहीं है। तो यही होता है चीज़ें, ये आ, बहुत लोग समझते होंगे, ऐसा नहीं है जिनके साथ ऐसा नहीं हुआ है वो भी समझते हैं, लेकिन बहुत लोग ऐसे भी हैं इस दुनिया में जो जिनको ना किसी की फीलिंग का फ़र्क नहीं पड़ता और उनको बस ये रहता है कि यही सब चीज़ें, यही सब चीज़ें, अरे हमारे लाइफ में यही हुई हैं, यही सबसे बड़ी घटना हो गई और चीज़ें दिखती नहीं। कि मोज़े आप देख रहे होंगे, मम्मी ने, मैंने कल तीन चार मोज़े दिखाए थे ना, ये रहे तीन चार मोज़े, ये मैं पहनी हुई हूँ और ये अभी ये दोनों मैंने नहीं डाला था। और जो थोड़ा सा पिंक कलर में दिख रहा है और मैंने ग्रीन कलर वाला डाला था, ये मेरी फ्रेंड की मम्मी ने गिफ्ट किया था और मैं शादी के बाद ये ना ये पहन के बैठी थी। तो इस तरीके से इतने सारे कैप और बहुत सारी चीज़ें यार मतलब भरे हुए थे सब सामान मेरे पास कैप होना और मोजे, स्वेटर, कपड़े मतलब किसी चीज़ की कमी नहीं थी, किसी चीज़ की। साथ भगवान ने इसीलिए एक कमी, सबसे बड़ी कमी रख दी। और ये मैंने हनीमून पे लिया था और मैं ना ऐसे टच करके देख रही थी। उस टाइम मैं जहाँ पे भी जाती थी ना, हम लोग को ये ये नहीं पता चलता था हनीमून पे गए थे, यहाँ ठंड पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी। तो उस हिसाब से वहाँ वहीं पे ख़रीदना पड़ता था सौ सौ रुपये के ये मिल जाते थे। और ये कुर्ती थी, ये कुर्ती मैंने ली है रिलायंस से और यही सब चीज़ें हैं। चीज़ें देख देख के याद आती हैं ना तो फिर ये होता है मैंने क्यों ये सब खोल दिया, लेकिन ठीक तो करना ही था। अलमारी का सामान बहुत बिखरे पड़े थे और एडजस्ट करना ही था मुझे तो मैं वही कर रही थी और यही सब है। यार देखो, दिल दुखता है, बहुत दुखता है यार, जिसके ऊपर बीतती है ना वही जानता है, कह सकते हैं हमें मतलब चाह के भी हम चीज़ें नहीं भूल पाते। चलो ठीक है, कभी बिज़ी हो जा रहे हैं कहीं पे, ये मेरा वो जिस दिन मैं फ़्लाइट से वहीं से सिक्किम से ली थी और फ़्लाइट से जिस दिन हमें फ़्लाइट पकड़ना था ना, मैं सुबह तैयार होके ऐसे बैठी थी, लवली सो के मोबाइल चला रहे थे तो उन्होंने फ़ोटो भी क्लिक किया था एक दो मेरा इसमें और काफ़ी मैं अच्छी लग रही थी। उस टाइम मैं अच्छे तरीके से मतलब शादी के बाद मैं बहुत ज़्यादा खुश थी और घूमने फिरने गई थी तो अच्छा लग रहा था। तो जब इंसान अच्छे से अच्छे से खुश रहता है ना तो उसका मतलब दिखता है खुशी चेहरे पे। वो हँसी ना बहुत बड़ी मेडिसिन का काम करती है खुशी मतलब बहुत ज़्यादा। अगर इंसान खुश है, हंस रहा है ना तो उसे किसी दवाइयों की ज़रूरत नहीं है और वो स्वस्थ रहेगा हमेशा। लेकिन अगर एक इंसान टेंशन में है ना तो वो अपनी एज से ना दस साल और ज़्यादा बड़ा ही दिखेगा। और खुशी जो होती है दस साल घटा देती है। आप लोगों को तो ये सब चीज़ें पता ही होंगी, अधिकतर देखने को मिल जाती हैं। मैंने ये, लेकिन ये रियल मतलब अपनी आँखों के सामने ये चीज़ें देखी हैं। बहुत सी चीज़ें सुनी थी लेकिन कभी देखी नहीं थी, वो देखने को मिल रही हैं। हर रात आती है तो यही होता है कि ये मम्मी के ना छोटे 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 बैग पड़े रहते हैं, मैं उसमें से देख रही थी क्या है, तो कुछ ख़राब पड़े थे तो मैंने फेंक दिया, मतलब ही नहीं रहता। मम्मियों को, मम्मी को ना मेरे छोटे छोटे पर्स बड़े पसंद आते हैं, वो जाती हैं सोन, सोनार के यहाँ से तो ले के आती हैं ज़बरदस्ती। और ये बैग आप ब्लैक कलर का देख रहे हो, ये ना मम्मी का है, सासू माँ का है मेरे। तो इन्होंने मम्मी ने ना दिया था। मैं कभी भी जाती थी, जैसे एम्स जाती थी, हॉस्पिटल जाती, कहीं भी जाती थी, और ये देखिए पेन उसमें से दिख रहा है। और मैंने मैं खोज रही थी कि मैं ना फ़ोटो ढेर सारे थे लवली के। तो मैं इस बार जब गई थी दिल्ली तो मैंने लवली का एक फ़ोटो निकाला था पासपोर्ट साइज़ अपने पर्स में रखने के लिए। और अब मुझे याद आ रहा है कि वो कहाँ गया। वो जो फ़ोटो था लवली का पासपोर्ट साइज़ वो जब मैं विंध्याचल गई थी तो वहाँ पे मेरे पर्स जो किसी ने चोरी किए, पैसे चोरी किए थे तो उसी में लवली के फ़ोटो भी थे, उसने वो भी चोरी कर लिया। और क्या कहें यार तो ये मम्मी का था, ये वैसे थोड़ा सा ना फट गया है, यूज़ करने लायक नहीं है, ये पर्स मैं यूज़ भी नहीं करती ब्लैक वाला, लेकिन मैं इसको इसलिए रख रही हूँ क्योंकि ये मम्मी का पर्स है, सासू माँ का पर्स है, क्योंकि यार जो भी हो हाँ मम्मी और मेरे बीच में, लेकिन मैं उनकी चीज़ें नहीं फेंक सकती, ना वो कर सकती हूँ। यार कहीं ना कहीं मेरे दिल में ना अभी भी उनके लिए थोड़ी रिस्पेक्ट और प्यार है, क्योंकि चाह के भी मैं वो ना ख़त्म नहीं कर सकती, क्योंकि एक बार मेरी आदत है यार, मैं जब एक बार किसी से दिल से जुड़ जाती हूँ ना, और मैं नहीं मतलब फिर रिश्ता जल्दी तोड़ पाती, और अगर तोड़ भी दूँ ना तो वो मेरे दिल से जल्दी नहीं निकलता है इंसान, वो कितना भी गलत कर लिया हो, लेकिन फिर मैं ना जब वो इंसान जब मतलब कोई धोखा देता है या उम्मीद तोड़ता है या पीठ पीछे कुछ करता है ना, तो वो चीज़ें मुझे बर्दाश्त नहीं होती, क्योंकि मैं उससे बहुत ज़्यादा अपना मान चुकी हुई होती हूँ। तो यही इफ़ेक्ट है कि कभी मैं सास के लिए बुरा निकल जाता है, कभी अच्छा निकल जाता है। चलो ध्यान रखो, बाय बाय, टेक केयर।